पेट की चर्बी से परेशान हो और यह खत्म करके एक फ्लैट पेट हासिल करना चाहते हो या फिर अपनी पूरी बॉडी से वजन कम करके एक हेल्दी और गुड लुकिंग फिजिक हासिल करना चाहते हो तो एकदम ही सही जगह पर आए हो। इस वीडियो में आपको एक ऐसे फ्रूट के बारे में पता चलेगा जो कि पेट से चर्बी और ओवरऑल बॉडी से वजन कम करने में बहुत ज्यादा काम आता है। और अच्छी बात तो यह है कि यह फ्रूट आसानी से मिल जाता है, आपको कहीं भटकना भी नहीं पड़ता और पॉकेट फ्रेंडली भी है, मतलब कि आपको ज्यादा पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है। इसके साथ साथ इस फ्रूट को कब लेना है, कितना लेना है, कैसे लेना है, ताकि आप अपने फैट लॉस करने में कामयाब हो जाए, यह भी आपको पता चल जाएगा इसी वीडियो में। इसलिए आप समझ ही सकते हैं कि यह वीडियो आपके लिए कितनी ज्यादा यूजफुल होने वाली है। तो चलिए गाइस, Fitness Kinetics पर शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के। गाइस, ये जो फ्रूट है ये फैट लॉस करने में तो फायदेमंद है ही, इसके साथ साथ ये बहुत टेस्टी भी है, मजा ही आ जाता है इसको खाकर। गाइस, इस फ्रूट में कैलोरीज तो बहुत कम होती हैं, लेकिन न्यूट्रिएंट्स भरपूर होते हैं और कैलोरीज और न्यूट्रिएंट्स और टेस्ट का यह कॉम्बिनेशन ही इसको एक जबरदस्त फ्रूट बनाता है फैट लॉस के लिए। इसके साथ गाइस, इसमें एक एंजाइम होता है जिसका नाम है ब्रोमेलिन। ये जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है वो गाइस ब्रोमेलिन एंजाइम इस फ्रूट को एक अमेजिंग फ्रूट बना देता है, जिसकी वजह से बॉडी का डाइजेशन सुधरता है, ब्लोटिंग कम हो जाती है, जिसकी वजह से मोटापा भी कम होता है। और गाइस, ब्रोमेलिन के सेकेंडरी इफेक्ट्स की वजह से बॉडी में जमा चर्बी भी कम होती है। और गाइस, यही तो आपको चाहिए। गाइस, ये फ्रूट खाने से आपको भूख भी नहीं लगती, क्योंकि इसके अंदर फाइबर, वाटर और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि आपके पेट को फुल रखते हैं और आपको हाइड्रेटेड भी रखते हैं at the same time. Guys, body में चर्बी जमा होने की एक वजह मैंगनीज का डाइट में कम होना होता है और इस फ्रूट में मैंगनीज बहुत अच्छी क्वांटिटी में होता है, जिससे ये बॉडी में चर्बी जमा होने का प्रोसेस कम हो जाता है, जो कि ओवरऑल फैट लॉस में हेल्पफुल होता ही है। और भी इस फ्रूट का बहुत बेनिफिट है गाइस, जो मैं बताने लग गया तो 20 मिनट की वीडियो भी कम पड़ जाएगी, लेकिन यहाँ मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया जो कि काफी है। अब बात करते हैं इसको कब, कैसे और कितना लेना है। गाइस, इस फ्रूट को आपने चबा चबा कर खाना है, कहने का मतलब है कि इसका जूस नहीं बनाना है और कोशिश कीजिए कि ये फ्रूट ताजा ही हो। टाइमिंग की बात करें तो मॉर्निंग में आप इस फ्रूट को ले सकते हैं, दोपहर की मील से एक घंटा पहले ले सकते हैं और रात की मील से एक से डेढ़ घंटा पहले ले सकते हैं। क्वांटिटी की बात करें तो इसको पूरे दिन में डेढ़ सौ से ढाई सौ ग्राम तक आपको लेना है। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से स्प्लिट कर दें। लेकिन अब आता है इसका सबसे जरूरी पॉइंट, ये सुनना तो गाइस बहुत ही जरूरी है। गाइस, कुछ लोगों को इस फ्रूट से एलर्जी भी हो सकती है, इसलिए अगर आपको एलर्जी के कुछ सिम्टम्स दिख रहे हैं तो आपको डॉक्टर के पास जरूर जाना है। तो गाइस, अब बताता हूं इस फ्रूट का नाम। देखिए गाइस, यह सिर्फ एक फैट लॉस टिप है जो कि आपकी ट्रांसफॉर्मेशन जर्नी में बहुत मदद कर सकती है। ये एक प्रॉपर डाइट प्लान नहीं है कि आप सिर्फ इसी के भरोसे रहें और बाकी काम और एक्सरसाइज छोड़ दें। गाइस, पेट से चर्बी खत्म ना होने की एक बहुत बड़ी वजह उन गलतियों को करना भी होता है जिससे कि पेट की चर्बी पर कुछ भी असर नहीं पड़ता। गाइस, इस फ्रूट का नाम है पाइनएप्पल, जिसको अनानास भी कहते हैं। और इस वीडियो में दो ऐसी गलतियों के बारे में बताया गया है जो कि 99% लोग करते हैं, पर इन एक्सरसाइज से पेट की चर्बी खत्म नहीं होती। कहीं आप भी तो नहीं कर रहे इनको, तो एक बार ही देख लेना।